Hello guys, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं class 9th Beehive बुक से फर्स्ट पोएम जिसका नाम है The Road Not Taken. और यहाँ पर पोएट जो है हमें बताते हैं पोएम के माध्यम से कि किस तरह से एक राइट वे को चूज़ करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। तो चलिए पढ़ते हैं, जानते हैं question answer को। Where does the poet, where does the traveller find himself? Traveller यानी कि पोएट की बात की जा रही है, वो अपने आप को कहाँ पर पाता है? What problem does he face, और क्या प्रॉब्लम वो फेस करता है। तो यहाँ पर the traveller finds himself at the point where two road diverge. तो देखिए ट्रैवलर वहाँ पर होता है जहाँ पर एक सड़क होती है और वो दो तरफ बढ़ जाती है। His problem is to decide on which road he should walk. और उसकी प्रॉब्लम क्या है वो ये नहीं समझ पाता है, इस बात के लिए वो कन्फ्यूज़न है कि उसे कौन सी रोड पर जाना चाहिए, इसलिए वो काफ़ी कन्फ्यूज़न में है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, what was the poet's dilemma? Poet की क्या दुविधा थी? The poet was standing before the two roads. तो देखिए यहाँ पर जो पोएट है उसके सामने दो सड़कें हैं, दो सड़कें जा रही हैं। He had to decide which one would lead him to success. और उसे ये डिसाइड करना है कि कौन सी सड़क ऐसी है जो उसे सफलता, सफलता की तरफ लेकर जाएगी। It was not easy for him to decide. और ये डिसाइड करना उसके लिए बिल्कुल आसान नहीं है कि उसे किस रोड पर जाना है। So he stood there and introspected. तो देखिए यहाँ पर वो खड़ा हुआ है और आत्मनिरीक्षण कर रहा है। Out of out the two options he had to choice the one. तो देखिए उसके सामने दो ऑप्शन हैं और उनमें से किसी एक को उसे चूज करना है। Of course it was not an easy choice. और ये चॉइस जो है काफ़ी आसान नहीं होती है उसके लिए। क्यों? जब हमारे सामने भी दो चीज़ें होती हैं, दोनों इक्वल ही लगती हैं और हमें पता नहीं होता है कि उसका एंड क्या है, तो ऐसी कंडीशन में एक सही रास्ता चूज़ करना बहुत मुश्किल होता है। और ऐसी ही कंडीशन, ऐसी ही, ऐसी ही कुछ डिलेमा में पोएट भी फंसा हुआ था। What was the poet's opinion about the about both the roads? तो देखिए पोएट के सामने जो दोनों सड़कें हैं उनके बारे में पोएट का क्या विचार है ये हम जानते हैं। The poet opinion that both the roads were same. Poet का ऐसा विचार है कि सामने जो सड़कें हैं वो दोनों सेम हैं। दे वर इक्वली ट्रेवल्ड, और उन पर बराबर चला गया है। And there was no difference between them, उन दोनों के बीच कोई भी अंतर नहीं है। सो ही गॉट कंफ्यूज्ड, इसीलिए जो पोएट है वो कंफ्यूज हो जाता है। It was difficult to decide which road would be more convenient and comfortable. तो देखिए ऐसी कंडीशन में उसके लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है कि ये डिसाइड करना कि कौन सी सड़क जो है आरामदायक है, उसे एक सही रास्ते पर लेकर जाएगी। He wanted to choose the one that would take him to his intended destination. तो देखिए यहाँ पर वो क्या चाहता था कि वो उनमें से किसी एक ऐसी रोड को चुने जिससे कि वो जहाँ पर जाना चाहता है, जिस मंजिल पर पहुँचना चाहता है, वो उस मंजिल पर पहुँच जाए। Did the poet take his decision haphazardly? तो देखिए क्या जो पोएट होता है वो जल्दबाजी में डिसीजन लेता है? No, he speculated and brooded over the situation. तो देखिए वो क्या करता है, वो अनुमान लगाता है, वो सोचता है, अनुमान लगाता है और काफ़ी ज़्यादा विचार करता है सिचुएशन के ऊपर, स्थिति के ऊपर। He took his decision after a lot of contemplation. तो देखिए काफ़ी ज़्यादा सोच विचार करने के बाद ही वो कोई डिसीजन लेता है। He did not take his decision haphazardly. तो देखिए काफ़ी जल्दबाजी में वो कोई भी डिसीजन नहीं लेता है। No doubt he was a bit confuse, और इसमें तो कोई संदेह नहीं है कि वो थोड़ा कंफ्यूज जरूर था। After all it was not quite easy to make the right choice. तो देखिए यहाँ पर उसके लिए बिल्कुल भी आसान नहीं था कि वो एक सही चॉइस उसके सामने हो और वो बहुत ही आसान, आसानी से उस चॉइस को चूज़ कर सके। But he exercise his option after much contemplation. तो देखिए काफ़ी ज़्यादा सोच विचार करने के बाद वो अपने रास्ते को चुनता है। तो देखिए काफ़ी जल्दबाजी में यहाँ पर जो पोएट है वो डिसीज़न नहीं लेता है। तो देखिए जैसा कि हमने पोएम में पढ़ा था कि पोएट उनमें से एक रोड को चुन लेता है, तो यहाँ पर उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, why did the poet choose that road. तो वही सड़क पोएट ने क्यों चुनी थी? The poet choose that road because it was less travelled, क्योंकि वो सड़क जिस पर पोएट गया वो कम चली गई थी, यानी कि उस पर लोगों ने कम चला था। He wanted to do those activities which had not been done by anyone earlier. और वो क्या एक्टिविटी करना चाहता था, वो ऐसे कोई काम करना चाहता था जो पहले किसी के भी द्वारा ना किए गए हों, यानी कि वो अपना एक अलग रास्ता चुनना चाहता था। The poet did not seem to be interested in choosing a much trodden path of life. तो देखिए यहाँ पर पोएट क्या बताना चाहते हैं पोएम के माध्यम से कि वो नहीं चाहते थे, वो इस चीज़ में इंटरेस्टेड नहीं थे, यानी कि जो एक्टिविटीज़ या जो चीज़ें पहले लोग कर चुके हैं वापस से वो उन चीज़ों को नहीं करना चाहते थे, इसलिए वो उस रास्ते पर नहीं जाना चाहते थे। Avoiding the popular rat race, he opted for the option that broken fresh ground. तो देखिए फ्रेश ग्राउंड का मतलब है यहाँ पर वो फ्रेश ग्राउंड को चूज़ करते हैं, उस रास्ते को चूज़ करते हैं जो किसी ने नहीं चुना था। वो जो रैट रेस है ना, वो उसमें दौड़ना नहीं चाहते थे, उस चूहों की दौड़ में वो दौड़ना नहीं चाहते थे, आगे निकल जाना नहीं चाहते थे, बल्कि वो चाहते थे कि उनका एक अलग ही वे हो, वो अलग रास्ते पे जाएं जिससे कि वो अपने जीवन में काफ़ी डिफरेंसेस को क्रिएट कर सकें।
देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, did the poet make the right choice? क्या पोएट ने सही चूज किया था, उसकी जो चॉइस थी वो सही थी? It is not easy to say whether the poet made the right choice और नॉट। तो देखिए ये कहना बिल्कुल आसान नहीं है कि पोएट ने सही रास्ता चुना, पोएट की जो चॉइस थी वो सही थी या गलत थी। He himself could not reach to any such conclusion. तो देखिए इस बात को लेकर पोएट खुद भी एक सही कंक्लूजन पर नहीं था। It is possible that he may repent for making such a choice. तो देखिए इट इज़ पॉसिबल, ये मतलब पॉसिबल है कि उसने जो रास्ता चुना था वो सही था। He avoid the popular and off beaten path of life. तो देखिए उसने क्या अवॉइड किया, जो पॉपुलर पाथ था या जिस पर लोग ज़्यादा चले थे उस रास्ते को उसने नहीं चुना था। He dare to choose the path which was less frequented use by the people, बल्कि उसने उस रास्ते को चुनने की हिम्मत की थी जिस पर लोग कम चले थे। This bold decision might bring all the difference in his life. और इसी डिसीजन की वजह से, इसी बोल्ड डिसीजन की वजह से उनके जीवन में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the message of the poem? Poem का क्या मैसेज है? पोएट इस पोएम के माध्यम से हमें क्या कहना चाहते हैं? The message of the poem is to make people aware of their analytical skill. तो देखिए यहाँ पर जो पोए-, पोएम है उसके माध्यम से पोएट हमें कहना चाहते हैं कि लोगों को जागरूक रहना चाहिए, उनकी जो एनालिटिकल स्किल्स होती हैं उन्हें लेकर, यानी कि वो जो कुछ रास्ते चूज़ करते हैं या सोचते हैं उनको लेकर उन्हें बहुत ज़्यादा अवेयर रहना चाहिए। The poet wishes to say that choices should be made carefully and thoughtfully. तो देखिए पोएट क्या विश करते हैं, पोएट चाहते हैं, ये कहना चाहते हैं कि जो हम चॉइसेस, जो हमारे सामने चॉइसेस होती हैं ना, उन्हें हमें बहुत केयरफुली और थॉटफुली जो है मेड करना चाहिए, यानी कि हमें केयर, जो हमारी चॉइसेस होती हैं वो बहुत हमें केयरफुली और थॉटफुली चुननी चाहिए। One should behave responsibly because life does not offer multiple chances every now and then. क्यों हमें ऐसा क्यों करना चाहिए, हमें रेस्पॉन्सिबली क्यों किसी भी चीज़ को चुनना चाहिए या रिस्पॉन्सिबली बिहेव क्यों करना चाहिए? क्योंकि जो लाइफ होती है ना वो हमें बार-बार मौके नहीं देती। ऐसा नहीं है कि आज कोई मौका हमारे हाथ से छूट गया, अगर एक बार एक मौका छूट जाता है तो वो वापस से हो सकता है आपको ना मिले। Why did poet take the other road? Poet ने दूसरी सड़क क्यों ली? Why did the other road have a better claim than the first road? और वो क्लेम क्यों करते हैं कि जो दूसरी रोड है वो ज़्यादा बेटर है फर्स्ट से? The poet had to choose one of the two road. Poet क्या करते हैं, उनके सामने दो सड़कें होती हैं और दोनों में से वो कोई भी एक को चूज करते हैं।
और जो लेस ट्रैवल थी वो उसको चूज़ करते हैं। He left the one which was popular choice, और जो पॉपुलर चॉइस थी ना वो उसको लेफ्ट कर देते हैं, उसको छोड़ देते हैं। He decided to take the other road which was less frequented and travelled by the people. तो देखिए वो उस रोड को छोड़ देते हैं, उसे चूज़ नहीं करते हैं जो लोगों के द्वारा ज़्यादा ट्रैवल की गई थी। वो किसको चूज़ करते हैं? जो कम, जिस पर लोग कम चले थे। The other road had a better climb as it was grassy. वो, वो कहते हैं कि जो दूसरी सड़क थी वो ज़्यादा बेटर थी क्योंकि वो ग्रासी थी। It invited the people to walk on it. ठीक है, तो देखिए वो लोग, वो जो है इनवाइट कर रही थी लोगों को अपने पर चलने के लिए, यानी कि उस रास्ते पर चलने के लिए वो रास्ता लोगों को इनवाइट कर रहा था। Describe the condition of both, both the roads that lay open before the poet on that morning. तो देखिए हमें उन, उन दोनों सड़कों को डिस्क्राइब करना है, कंडीशन को डिस्क्राइब करना है जो उस मॉर्निंग में यानी कि उस, उस सुबह पोएट के सामने थी। In the yellow autumnal wood two roads diverged into two direction. तो देखिए एक येलो वुड, येलो वुड इसलिए कहा गया है क्योंकि जो पेड़ पौधे थे ना वहाँ पर उनके ऊपर बिल्कुल भी पत्तियाँ नहीं थी, पतझड़ का मौसम था। तो देखिए दो सड़कें होती हैं पोएट के सामने, दोनों अलग अलग डायरेक्शन में जा रही होती हैं। Both of them were covered with the fallen leaves, और दोनों ही ढकी हुई होती हैं गिरी हुई पत्तियों से, यानी कि उन पर दोनों सड़कों पर पत्तियां गिरी हुई होती हैं। In the morning both of them were still untouched, और उस समय दोनों ही अनटच्ड थी, यानी कि लोग उस समय उन पर नहीं चले थे, ऐसा नहीं थे पहले नहीं चले थे, उस समय की यानी कि मॉर्निंग की बात की जा रही है। The steps of travellers have not blackened them, जो स्टेप्स थे, कदम थे, चलने वालों के जो कदम थे, उन्होंने उन पत्तियों को अभी काला नहीं किया था। One was frequently used by travellers, तो देखिए कहा जा रहा है कि उनमें से एक रोड ऐसी थी जो अक्सर लोगों के द्वारा लगातार यूज़ की जाती थी ट्रैवलर्स के द्वारा। The other one was not a popular choice, और जो दूसरी थी उस पर लोग नहीं चलते थे, यानी कि वह पॉपुलर चॉइस नहीं थी लोगों के लिए। It seemed to invite people to walk on it, इसलिए वो लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करती थी या इनवाइट करती थी कि लोग उसके ऊपर चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, was the poet certain to come back on the road he had left for another day. तो देखिए यहाँ पर जो पोएट है वो पोएम में हमें बताते हैं कि मैंने एक सड़क को छोड़ दिया था, मैंने सोचा कि मैं फिर कभी उस रोड पर जाऊंगा, उस रास्ते पर जाऊंगा। तो देखिए यहाँ पर पूछा गया है was the poet certain to come back, क्या वास्तव में पोएट वापस आया On the road he had left for another, उस रोड पर जो उसने किसी और दिन के लिए छोड़ दी थी। देखिए life and its way are complex and confusing. तो देखिए जो लाइफ है ना, उसके जो रास्ते होते हैं ना, वो काफ़ी जटिल होते हैं और काफ़ी कंफ्यूजिंग होते हैं, ठीक है। One road lead to another, एक सड़क जाकर दूसरे पर जुड़ जाती है। In this way one has to make a choice. तो देखिए ऐसे रास्तों में हमें एक ही सड़क को चूज़ करना होता है। The poet left the one road and hope that he would use it on another day. तो देखिए पोएट को एक ही रोड को चूज़ करना था, वो एक को चूज़ करता है और दूसरी को छोड़ देता है कि वो और किसी दिन इस पर ट्रैवल करेगा। But he was quite doubtful. देखिए यहाँ पर जो पोएट होता है ना, वो खुद खुद इस चीज़ को लेके संदेह करता है। It often happens that the road that is left once is left forever. तो देखिए अक्सर होता क्या है, जो सड़क हम एक बार छोड़ देते हैं ना, वो हमेशा के लिए वो रास्ते हमसे छूट जाते हैं। Rarely do we come on to that road again. तो ऐसा रेयरली होता है कि हम वापस से उन सड़कों पर, उन रास्तों पर जाते हैं। सपोज करो आप टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ते हो और आपको आगे चल के कुछ स्ट्रीम चूज़ करनी है, आपको कोई भी आप स्ट्रीम चूज़ करते हो, तो आप ऐसा नहीं है कि आप वापस से आओगे, आप दोबारा इलेवन ट्वेल्थ करोगे और दूसरी स्ट्रीम को चूज़ करोगे, नहीं। जब हम एक रास्ता चुन लेते हैं तो हमें आगे चलकर उसी रास्ते पर चलना होता है, क्योंकि एक रास्ता किसी दूसरे रास्ते से जाकर जुड़। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा, how does the outcome of our life depend on the choice we make to reach our destination. किस तरह से how does the outcome of हमारी लाइफ का जो आउटकम है वो किस पर डिपेंड करता है, हमारी चॉइस पर डिपेंड करता है। जो चॉइस हम बनाते हैं और हमारी जो डेस्टिनेशन होती है जिस पर हम पहुंचते हैं ना, उस पर। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन है वो यही है, ये पूछा जा रहा है कि किस तरह से जो हमारा हमारी लाइफ का आउटकम है ना, वो हमारी चॉइसेस पर डिपेंड करता है, हमारी डेस्टिनेशन पर डिपेंड करता है जिस पर हम पहुंचते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके आंसर को। Life is full of complexity. तो देखिए जो जीवन होता है ना, वो जटिलताओं से भरा हुआ है, बहुत सारी मुसीबतें आती हैं, बहुत सारे रास्ते हमारे सामने होते हैं। It provides us with different different choices and options. तो देखिए लाइफ में हमारे सामने बहुत सारी चॉइसेस होती हैं, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। The choice is never easy, और किसी भी किसी भी चीज़ को चुनना बहुत आसान नहीं होता है। अवर सक्सेस और failure depend on the choice that we make. तो देखिए हमारा जो सक्सेस है या हमारा फेलियर जो है वो किस पर डिपेंड करता है, उस चॉइस पर जो हमने की है, जो हमने डिसीजन लिया है। Mostly people choose the most popular and frequent path of life. तो देखिए अधिकतर लोग करते क्या हैं, उन रास्तों पर चलते हैं जो पॉपुलर होते हैं, जिन पर फ्रिक्वेंटली चला जाता है, उन रास्तों को चुनते हैं। But some bold and adventurous people take risk.
लेकिन कुछ जो बहादुर लोग होते हैं, साहसी लोग जो होते हैं, वो रिस्क लेते हैं and choose the less frequented path and way of life, और वो ऐसे रास्तों को चुनते हैं जिन पर लोग कम चले हैं, यानी कि वो अपना एक अलग और एक नया रास्ता बनाते हैं और इसी तरह से वो सक्सेस गेट करते हैं। आई होप सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। और यहाँ पर चलते चलते हम पोएम के बारे में आपको बता देते हैं मोरल क्या है और क्या पोएट हमें कहना चाहते हैं। पोएट हमें कहना चाहते हैं कि जो भी हम रास्ते चुनते हैं वो हमें बहुत केयरफुली, बहुत सोच विचार कर हमें उन रास्तों को चुनना चाहिए। तो यहाँ पर सड़क का मतलब ये नहीं है दो सड़कें हैं जो मतलब जो नहीं चली गई हैं, अच्छी है, उसे ही हमें चुनना है, नहीं ऐसा नहीं है। यहाँ पर रोड का मतलब बताया कि हमें अपने जीवन में किस लक्ष्य तक पहुँचना है, हमारी डेस्टिनेशन क्या है, कहाँ हमें जाना है, वो हमें बहुत ही सोच विचार कर उन रास्तों को चुनना चाहिए। आई होप आपका पूरा क्लियर हो गया होगा कॉन्सेप्ट। वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही कुछ और वीडियोस के लिए, और बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए bye bye and take care.